मुझे पता है आप लोगों की मन की बात कि आप लोग बैले फैट से बहुत ज्यादा परेशान हैं किसी को बोला है कि मैं तो स्टार्टिंग से इतनी मोड़ भी मेरा बैले फैट कभी ख़तम हुआ ही नहीं कुछ लड़कें बोलते हैं कि यार प्रेग्रेंसी के बाद तो हमार सब्सक्राइब करते हैं किसी भी चीज को पाने के लिए आज मैं बताऊंगे आप लोगों को रेमेडी कुछ एक एक्सराइज जिसको करके 15 दिन के अंदर अंदर आप अपने बैली फैट को 3-4 इंच घटा सकते हैं लेकिन सार्थ इतनी सी है कि आपको पेशेंस रखना होग और आपको इमानदारी के साथ ये सारे स्टैप आपको फोलो करने होगे तो देर नहीं करते हैं बाते ही स्टार्ट करते हैं अगर वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करना है शेर करना है मुझे मोटिवेट जरूर करना है मुझे मोटिवेट के बिना नहीं इस वीडियो के उपर मुझे कम से कम दो हजार दो बस दो हजार लाइक चाहिए और शेर 100 शेर प्लीज रिक्वेंस्ट है क्योंकि बहुत साही लड़किया है जिनको परेशानी है बैली फैट को लेगे तो सबसे पहले रैमेडी रैमेडी कैसे बनानी है तो रैमेडी बनाने के आपको डाल देनी है एजवाइन की ताशिर गरम होती है अच्छा जब मतलब नया नया बेवी पैदा होता है तो उसकी ममा को एजवाइन पिलाई जाती है ताकि उसका जो पेट है वो बड़ा ना रहे वो अच्छी से रिडूज हो जाए तो आपको एक चमाचीस के अंदर एजवाइन को उबाल लेना है और हाँ एक बात और बताओं में आप लोगों को अगर आप सद्या है और सद्यों में एजवाइन का पानी अगर आप पीते है ना सुभे सब्सक्राइब खाली पेट तो भी आपको बहु ज़्यादा है तो आज हम मसाज करेंगे तो आपका य ट्रीक है किसी में भी स्टोट करकर आप इसको रख सकते है वन मन्त और ट्व मन्त के लिए और जैसे आपको ट्व मन्त पुमंध कम्पलीत होगा और यह ओल कंपलीत होगा खतम होने को होगा आपका बैली फैट भी आप देखेंगे कि खतम होने को हो जाएगा बहुत ज़न डाल सकते हैं, जिंजर डाल सकते हैं, और भी ज्यादा बेनिफिट पाने के लिए, अगर कुछ नहीं है, एजवाइन डाल सकते हैं, जैसे कि मैंने डाली है, अब आपको क्या करना है, आपको रापको सोने से पहले करना है, अचा जब आ प्लेटेंगे ना तो नीचे तो बस कपड़ा लगा लेना है, इस कपड़ का यूच भी मैं आप लोगों को बदा हुई, फिर क्या करना है, यह ओल लेना है, और ओल के साथ आपको अपनी बैली फैट पे, रगड रगड के, बिल्कुल रगड़ना नहीं है, जैंटली रगड़ना है आपको, बिल्कुल आपको साज करनी है इस तरीके से क्या होगा, आपके अंदर तक हीट जाएगा, तो आपका जो फैट जमा हुआ है उसको हेल्प मिलेगा पिघलने में, इस तरह से बिल्етр है नहीं है, पांच मिनेट के लिए, जमे लिए 10 मिनट हो जाएगी तो फिर आपको क्या करना है, कि आ जालने के बाद को छोड़ देना खीर और अईसे ही आपको लेटे रहं और जो कोटन का कपड़ कहा था को यह गहां अधा है अगर जो फॉलो टिन लागत उपर के लिए अवज कर सकते हैं तो इस इस तरह ऐसे मेरे पास नहीं है मैं जब भी करते हूं ऐसे ही करती हुआ तो तो बढ़ा सा टाइटल ही आपको बांध लेना है कम से कम 15-20 मिनिट के लिए आप इसको ऐसे ही रखेंगे और जैसे 15-20 मिनिट हो जाएंगे तो आप इसे खोल देना है खोलने के बाद आपको क्या करना है next step only one exercise बैड पे लेटे लेटे ही सारे काम बैड पे लेटे लेटे कर दे हैं और बिल्कुल आपका मतलब की क्या बोलते हैं उसको time थोड़ा सा भी आपका waste नहीं होगा आप TV देखते देखते इसको कर सकते हैं फोन देखते देखते आप इस cycling बहुत ज्यादा beneficial होते हैं जब आप cycling करते हैं तो आपकी पेट की नसें खिंचती है और आपका जो fat जमा हुआ है उसको reduce होने में बहुत बड़ी help मिल जाती है तो एक बार में आपको कम से कम 20 time cycling करनी है ठीक है और ऐसा आपको कम से कम 5 बार करना है 5 बार मतलब की 100 time आपकी cycling हो जाएगी तो बस 2 step करने हैं आपको मसाज करनी है और यह वाले exercise करनी है और मैं आप लोगों को shine करके दे सकती हूं कि 15 दिन में only 15 दिन में आपका belly fat आपको 3-4 inch कम हुआ मिलेगा और जैसे ही कोई चीज कम हो जाती है हम महनत करने जैसे कि तो किना confidence हा जाता है फिर उसको क हर रोज करनी है cycling भी हर रोज करनी है और जो feedback होगा वो मेशा शेयर करना है मुझे बहुत इंजदा रहता है आपके comments का कौन से remedy ने कैसा वा रख किया यह था आज का video I hope को video पसंद आया है अगर हां तो आप video को like कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं चैनल को subscribe भी कर सकते हैं दूसरा चैनल है वहां पर भी जा सकते हैं इस्टाग्राम पर आ सकते हैं जैसा मर्जी है totally आपकी मर्जी है मैं में देख प्रेशी सी वीडियो में तब दख लेहों से आप आने पिए खुश रहें खुश रखें और बाई